हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूँ आप सब बहुत बहुत बढ़िया होंगे। मैं भी बढ़िया हूँ। मैं Anita Singh YouTube channel Anita Ki Zindagi में आप सभी को बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। तो प्लीज़ एवरीवन, थोड़ी सी वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो आज है गणेश चतुर्दशी, यानी संकष्टी चतुर्दशी है। आज मैं ये व्रत करती हूँ जो कि चौथ बोलते हैं। ये माघ कृष्ण पक्ष का ये चौथ व्रत है। ऐसे मैं पहले नहीं करती थी। गणेश देवता से मैं मन्नत मांगी थी, मेरा मन्नत पूरी हुई तब मैं ये जो गणेश चतुर्दशी है मैं करना शुरू की हूँ। हमारे ससुराल में, ऐसे तो हमारे मायके में पहले लोग कोई नहीं जानता था कि गणेश चतुर्दशी या चौथ क्या चीज़ होता है। मेरी शादी हो गई थी पर मैं नहीं करती थी। जब मैं ससुराल आई तो एक साल रहकर यहाँ से चली गई थी, फिर भी मैं नहीं जानती थी क्योंकि हमारी सासू माँ नहीं हमको बताई थी। फिर दूसरी बार मैं आई तो हमको पता चला कि यहाँ यहाँ यानी चौथ व्रत सब करते हैं, करना चाहिए हर महिलाएँ को। तो हमारे यहाँ जो चौथ व्रत है तो सिर्फ ये होता है जो भादो पक्ष के होता है, कृष्ण पक्ष का, तो वही होता है भादो पक्ष वाला। और जो माघ कृष्ण पक्ष का होता है तो ये नहीं होता था। लेकिन मैं गणेश देवता से बताई हूँ अभी अभी कि मन्नत मांगी थी, मेरी मन्नत पूरा किए गणेश देवता, तो मैं ये व्रत करना शुरू कर दी। तो जो व्रत नहीं आपको सहता है उसको मन्नत मांग कर भगवान आपको पूरा करे तो करना चाहिए हर किसी को।
तो मैं आ गई हूँ भगवान के मंदिर में। जिस रूम में भगवान की मंदिर रखते हैं उस रूम को अच्छे से सर सफाई करना चाहिए। और आज पूजा है तो पूजा है तो इसको हम लिपन करेंगे। यहाँ झाड़ू पहले लगा दे रही हूँ। और आपको दिख रहा होगा मोटरी मोटरी जो दिख रहा है वो धान है, क्योंकि धान की कटाई हुआ है तो अभी हमारे घर चावल नहीं बना है, इसी तरह रखा हुआ है। एक साइड मेरा धान है और एक साइड में मेरा भगवान का मंदिर है, तो मंदिर तो साइड में है और जो धान के बोरा है वो साइड में है और बीच में जो थोड़ा सा जगह है बस उसी को मैं लिपूंगी और सफाई उसी को कर दे रही हूँ, क्योंकि पूजा मैं यहीं करूँगी गणेश जी का। तो ऐसे भी भगवान की जो मंदिर होता है वहाँ तो जो फर्श होता है पक्का को तो उसको तो रोज़ पोछा लगाते हैं, पर हमारी मिट्टी का है तो मैं रोज़ तो नहीं लिप पाती हूँ, बस सिर्फ झाड़ू लगा देती हूँ। और पर्व त्यौहार होता है जिस दिन या पूजा एक्स्ट्रा करना होता है तो लिपन करती हूँ, या मंगलवार और रविवार को मैं लिपती हूँ गाय की गोबर से। इसमें मेरे घर में काऊ है तो ऐसा बात नहीं काऊ के ही गोबर से लिपना चाहिए, भैंस हो तो भैंस के भी गोबर से मंगलवार और रविवार को लिपना चाहिए। घर को शुभ माना जाता है, जो नेगेटिव प्रभाव होता है वो दूर होता है, घर में सुख समृद्धि बढ़ता है। तो हर किसी को घर को लिपना चाहिए। जैसे मैं मायके में थी तो मेरी माँ हर रविवार को और मंगलवार को घर को, अपने आँगन को दरवाजे को लिपवाती थी और बोलती थी कि लिपना चाहिए, लिपने से क्या होता है, सुख समृद्धि बढ़ता है। और मैं ससुराल में आई तो ये सब मैं नहीं देखती थी। इन लोग की पता ना जिस दिन मन किया उस दिन सब लिप देते थे, उसी दिन सफ़ाई करते थे। लेकिन इसका भी एक नियम होता है, इसका भी हम नियम से करते हैं तो घर में सुख समृद्धि और शांति बनाए रखते हैं। और शांति की बात करते हैं तो एवरीवन अपने एक संस्कार के भी डिपेंड करता है, जो संस्कार माँ बाप का होता है वो तो आप जहाँ रहिए वहाँ आपको साथ रहेगा और उसी में आपकी शांति मिलती है, जो माँ बाप से संस्कार मिलता है। तो हमारे घर तो शांति की जहाँ तक बात मैं कर रही हूँ एवरीवन, तो हमारे घर में तो सबसे अशांति फैलाने वाले हमारे ससुर जी हैं। वो कुछ भी बात बोलते हैं तो पता ना उनकी बात में क्या होता है कि कोई किसी चीज़ की बातें उनकी पसंद नहीं आती है, जो भी बोलते हैं अपनी बस तो अपनी मर्ज़ी से ही बोलते रहते हैं, किसी की बात नहीं सुनते। एक बात सुन लेंगे बस उसी पर उनका बोलना शुरू हो जाएगा, क्योंकि उनकी जो माँ थी वो भी इसी तरह बोलती थी, चिल्लाती थी। तो घर में तो एक बड़ा ही अशांति तो यही बात है। तो यहाँ हमारी जो लिपन है हो चुका है, बस थोड़ी सी फर्श था तो इसमें टाइम ज़्यादा नहीं लगेगा। बस इसको साफ़ करके मैं नीचे में साफ़ करूँगी, जो मेरा रूम है उसको मैं साफ़ कर दूँगी। क्या होता है, जिस दिन पर्व होता है उस दिन आँगन घर और पूरे घर की सफ़ाई होता है। तो बस आज अकेली हूँ, ऐसी मेरी बच्ची साथ में रहती थी तो मुझे बहुत हेल्प करती थी। जितनी सफ़ाई की कार्य हो गया सब वो खुद ही करती थी। बस जिस दिन मैं व्रत रखती थी वो हमको कुछ नहीं करने देती थी। बस वही रहता था जो व्रत का सामग्री होता था, मैं वही उसी को इकट्ठा करती थी और जितना घर की सर सफ़ाई हो गया सब मेरी बच्ची करती थी। और आज वो नहीं है तो मुझे बहुत अकड़ रहा है, क्योंकि साथ रहते हैं तो उसकी कमी महसूस नहीं होता है। जब बच्चे या कोई फैमिली दूर हो जाते हैं तो कमी महसूस होने लगता है। तो यहाँ सफ़ाई कर रही हूँ और अपनी बच्ची के मन ही मन में सोच रही थी कि आज मेरी बच्ची साथ में होती तो बोलती कि माँ हटो मैं कर दे रही हूँ, और मैं अकेली हूँ तो इसको भी करना है और जितने पूजा की सामग्री इकट्ठा करना है, जितने प्रसाद की सामग्री इकट्ठा करना है, बस खुद के ही करना है। जो भी करना है घर में खुद ही करना है, क्योंकि मैं अकेली हूँ। और हमारी सासू माँ है वो मैं अपनी वीडियो में बता चुकी हूँ, वो जिस काम में लगे रहती है उसी काम में वो लगे रहती हैं। उनकी बातें कुछ और होती हैं तो उनको मैं क्या बताऊँ। तो यहाँ लिप दे रही हूँ, लिपने के बाद मेरा स्नान होगा, अभी स्नान मैं नहीं की हूँ। फिर उसके बाद में मेरी जो पूजा की सामान है मैं उसको इकट्ठा करूँगी।
I sound really fine 아무렇지 않은 척 아무도 모르게 조심하는데 또 티가 났나 봐. So I'm really fine. 너와 함께 했었던 시간이 길었었나 봐. 난 네 옷을 또 보고 있어. Hey, hey, yeah, yeah. I can control. Hey, hey, yeah, yeah. I miss you, baby. Hey, hey, yeah, yeah. 난 좀 더 빨리 널 잊어야만 해. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나. 말없이 걸었었던 너와의 마지막 밤. 우리 헤어졌던 수요일 밤이 기억나지 않게 기억나지 않게. I say I'm really fine.
तो हेलो एवरीवन, तो आज है गणेश चतुर्दशी यानी माघ वाला। तो माघ में गणेश चतुर्दशी जो होता है वो तिल लड्डू बनता है गणेश जी को। देखिए यहाँ हम आज गणेश देवता को अपना पूजा करने वाले से तो हम पर डे करते हैं, पर आज गणेश चतुर्दशी है तो मैं इसको चौथ बोलते हैं, तो चौथ मैं आज की हूँ। तो आज यहाँ देखिए सब मेरा लिपन हो गया। मैं आधे घर लिपी हूँ क्योंकि उधर मेरा सामान रखा हुआ था। अभी ये देखिए यहाँ धान की कुटाई नहीं हुआ है, अभी तो धूप ही नहीं निकल रहा है। आज बहुत दिन के बाद थोड़ा बहुत निकला हुआ है, तो इसमें तो धूप में सूखेगा नहीं क्योंकि दोपहर के बाद ही धूप निकला हुआ है, तो इसमें क्या सूखेगा। तो बस यहाँ लिपन कर दी और रात में हमारी पूजा होगी छः सात बजे करीब में, सात बजे करीब में पूजा करूँगी। और के टाइम अभी मैं पूछी नहीं हूँ पंडित जी से, मैं पूछूँगी कितने बजे है, हो सकता है आठ या नौ बजे करीब में होगा। तो ये मेरा गाजर हो गया, गाजर को कद्दूकस कर ली हूँ हलवा बनाने के लिए और इधर रख दी हूँ तिल की लड्डू बनाने के लिए। तो देख सकते हैं तिल की लड्डू की जी इसको पाग बोलते हैं गुड़ का, तो पाग इसका हो चुका है। बस थोड़ी सी देसी घी डाल दी मुलायम होने के लिए। तो इस पाग को मैं देख ले रही हूँ पानी में डालकर, यहाँ हो चुका है पाग। तो यहाँ तिल को रोस्ट कर ली हूँ। तिल को रोस्ट करने के बाद उसमें गुड़ डाल दी और गुड़ डालकर छोटा-छोटा लड्डू बना दूँगी। तो देख सकते हैं यहाँ लड्डू बनाई तो मेरी जो लड्डू है थोड़ा गुड़ ज़्यादा हो गया था, इसलिए देखिए इस तरह से दिख रहा है, गुड़ की लड्डू ही चढ़ता है तिल डाला हुआ। तो यहाँ हो गया ये सिंघाड़ा का आटा का हलवा बना रही हूँ, सिंघाड़े के आटे की हलवा बनता है। तो मेरा हलवा जो है उसको फ्राई कर ले रही हूँ।
और इसमें जो घी डाली हूँ, देसी घी डाल दी हूँ, क्योंकि सिंघाड़े की आटे की हलवा अच्छे से धीमी आंच पर हम पक इसको यानी फ्राई करेंगे, यानी भूनेंगे तो ये धीमी धीमी आंच पर अच्छे से रोस्ट हो जाता है। देखिए इसका जो कलर है चेंज हो गया, तो ये हमारा भुना चुका है। और इसमें डाल दूँगी चीनी, और चीनी के डालने के बाद पानी लगा दी और पानी कुछ एक्स्ट्रा डाल देते हैं कि धीरे धीरे ये पकता है तो बहुत अच्छा इसमें स्वाद आता है और अच्छे से पक जाता है। तो यहाँ देखिए मेरा हलवा बनकर तैयार हो गया और इसको हम निकाल देंगे किसी अन्य बर्तन में। और ये जब ठंडा हो जाएगा तो इसको हम कट कर देंगे चक्कू से। तो यहाँ डाल दिए हैं। इसमें यहाँ हम पीतल के ही बर्तन को यूज करते हैं। जितना हमारा पूजा की सामग्री होता है मैं पीतल के बर्तन में ही रखती हूँ। प्रसाद हो गया या अन्य चीज़ हो गया, क्योंकि हम जो पर डे का घर में हमारा बर्तन होता है उसमें हम लहसुन प्याज खाते हैं तो उसको हम यूज नहीं करते हैं पूजा में। हम पूजे के लिए अलग से बर्तन रखते हैं अपने घर में। तो देखिए यहाँ बनाने लगी गाजर गाजर की हलवा। तो गाजर की अच्छे से इसको फ्राई कर दे रही हूँ घी डालकर। फिर उसके बाद में मैं दूध डालूँगी, चीनी डालूँगी और गाजर की हलवा हो जाएगा तैयार। और भगवान की प्रसाद सब तैयार कर ली हूँ। अब बस शाम में मेरी पूजा होगी। तो यहाँ आ गई पूजा में, पूजा भी मेरा स्टार्ट हो चुका है। और बात ऐसा हुआ कि लाइट भी चली गई थी हमारे घर से। बस जो इमरजेंसी होता है, इमरजेंसी पर ही बस इतनी सी ही मैं वीडियो बना पाई, पूरी कथा की वीडियो भी नहीं बना पाई। ऐसे मैं वीडियो अपनी पूरी कथा की डाली हूँ, जो चौथ व्रत का कथा होता है उसका। तो यहाँ ऐसे तरह पूजा हमारे यहाँ होता है, आप सब देख लीजिए। गणेश देवता को मैं अंदर में रख दी हूँ, ये प्रसाद हो गया। और प्रसाद में जब तक हम दूध नहीं डालते हैं तब तक गणेश देवता भोग नहीं लगाते हैं। तो गणेश देवता के प्रसाद में जब भोग लगाने के लिए, जैसे हमारे धर्म में तुलसी की पत्ते बोलते हैं, तो हम दूब डालते हैं। आप देख सकते हैं इसमें दूब डाला हुआ है, तो दूब डाल देते हैं तो गणेश देवता हमारा भोग लगा लेते हैं। तो ये हमारे अन्य देवता हैं, उनको हम प्रसाद चढ़ा दिए। तब तक के लिए धन्यवाद, फिर मिलती हूँ अगली वीडियो।